तो ऐसे एस एस टी का हिस्ट्री का जो चैप्टर लास्ट है तो लास्ट ही पेज है इसका print and censorship. Before 1798 the colonial state under the East India Company was not too concerned with censorship. सतारह सौ अठानवे तक जो कॉलोनियल स्टेट का यहाँ पर इंडिया में रूल था ईस्ट इंडिया कंपनी का, वो लोग अखबारों को, उनको मतलब अखबारों के Censership से कोई मतलब नहीं था। Strangely its early measure to control printed matter were directed against Englishmen in India who were critical of company misrule and hated the action of particular company officers. तो मतलब ये अनोखी बात थी कि जो अर्ली मेजर था प्रिंटेड मैटर को कंट्रोल करने का, वो था इंग्लिशमैन के ख़िलाफ़, जो अंग्रेज़ यहाँ पर लोग भारत में आके कुछ गलत काम करते थे और कंपनी के लिए मिस रूल करते थे और पर्टिकुलर कंपनी ऑफिसर के कार्य को बुरा उससे घृणा करते थे। ये जो Censership का एक्शन था वो उनके खिलाफ हुआ था पहले पहले। The company was worried that such criticism might be used by its critics in England. तो कंपनी को ये लगता था कि यहाँ पर जो अंग्रेज़ों की आलोचना करते होंगे लोग, तो उसके लिए उन्हें इंग्लैंड में उसका, उसका हमला सहना करना, का सहन करना पड़ेगा। To take its trade and monopoly in India, उससे जो यहाँ पर उसको मोनोपोली हासिल थी, यानी उसका कोई उसके अगेंस्ट नहीं था, यहाँ पर वो अकेले व्यापार करते थे, तो उसकी इस व्यापार के बारे में वहाँ पर गलत धारणा इंग्लैंड में होगी तो उसको इसका नुकसान होगा। इसलिए ब्रिटिश जो ब्रिटिशर्स यहाँ पर थे ईस्ट इंडिया कंपनी के, तो उन्होंने उन अंग्रेज़ लोगों के ख़िलाफ़ यानी Censership का इस्तेमाल किया। तो Censership होती क्या है, मतलब सरकार चाहती है कि जो भी अखबारें जो चीज़ें छापें वो पहले सरकार के आदमी उसको पढ़ें और जो उनको लगता हो कि ये गलत है तो उसको वो काट दें। फिल्मों में भी Censership होती है, जो उनको लगता है कि जो सीन जो हैं, जहाँ जो गाने हैं, जहाँ जो भी चीज़ें उसमें मैटर है फिल्मों में, जो गलत संदेश लोगों को में जाएगा तो किसी के ख़िलाफ़ होगा, तो उसको वो काट देते हैं, कैंची मार देते हैं उसकी फिल्मों में। तो ऐसे ही अखबार का वो पेज जो छपा होगा उसमें जो भी छपा होगा, जो सरकार के लोगों के ख़िलाफ़ वो लोग सोचते थे उस टाइम भी उन अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ Censership लगनी चाहिए। बाई the यानी कि कुछ लोग यहाँ के अंग्रेज़ अफसरों के बारे में जो आलोचना करते थे उनको, उनके जो लिखे हुए मैटर होते थे उसको वो काट देते थे। By the eighteen twenties Calcutta Supreme Court passed Certain regulations to control press freedom and the company began encouraging publication of newspapers that would celebrate British rule in 1835. तो 1820 में जो कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट थी वो अंग्रेज़ों की थी। उन्होंने एक सर्टेन रेगुलेशंस ऑफ ना कानून नए पास किए। ताकि वो press की जो आज़ादी थी उसको कंट्रोल कर सकें। और वो लोग ऐसी खबरों को प्रोत्साहन देते थे जिनमें कंपनी, यानी कि जिनमें लोग ब्रिटिश रूल को यहाँ पर सेलिब्रेट करते थे, उसकी प्रशंसा करते थे। न्यूज़पेपर पब्लिक पब्लिकेशन में उन खबरों को छापने के लिए वो प्रोत्साहन किया जाता था। 1935 85 में faced with urgent petition by editors of England and vernacular newspapers, Governor General Bentinck agreed to revise press laws. तो जब 1835 में तो एडिटर्स जो थे अखबारों के छापने वाले, उन्होंने अर्जेंट पिटीशन डायल की अंग्रेजी और दूसरी भाषाओं के अखबारों ने। तो गवर्नर जनरल जो उस टाइम विलियम बेंटिक था, वो press के खिलाफ जो कानून बने हुए थे उनको थोड़ा सुधार करने में के लिए मान गया। Thomas Macaulay, a liberated colonial officer, formulated new rules that restored the earlier freedoms. तो मैकाले जो था, थॉमस मैकाले, वो काफ़ी बड़ा एक सुधारक था, कॉलोनियल ऑफिशियल था। तो उसने उस नए कानून को नया फार्मूलेट करके, नया रिवाइज करके दिया, जिससे पुरानी जो आज़ादी थी थोड़ी अखबारों को वो थोड़ी बहाल हो गई। After the revolt of 1857, the attitude to freedom of the press changed. तो अठारह सौ सत्तावन के बाद जो अखबारों के प्रति, अखबारों के प्रति उनकी आज़ादी के प्रति जो अंग्रेज़ों का रवैया था वो चेंज हो गया। An enraged Englishman demanded a clamp down on the native press. तो जो गुस्से में अंग्रेज़ जो अफसर थे उन्होंने मांग की कि जो यहाँ की जो नेटिव कौमी जो press है उसको बिल्कुल कुचल दिया जाए, उसको बिल्कुल उनका Censership पूरी तरह लागू कर दी जाए। As vernacular newspapers became assertively nationalist, क्योंकि जो यहाँ के लोकल लैंग्वेज के जो न्यूज़पेपर थे वो उस देश के लिए राष्ट्रीयता भरे उसमें मैटर होते थे। The colonial government began debating measures of stringent control. तो उसके ऊपर बिल्कुल सख्ती से कंट्रोल करने के लिए वो लोग आपस में उन्होंने डिबेट की, बहस की। In 1878 the Vernacular Press Act was passed. अठारह सौ अठहत्तर में लोकल भाषाओं वाला एक press का एक्ट पास किया गया, modelled on Irish press laws, जो कि आयरिश press laws के ऊपर बेस्ड था, जो वहाँ के आयरलैंड के अंदर जो press के कानून थे उन्हीं का मॉडल ला के यहाँ पर थोप दिया। It provided the government with extensive right to censor reports and editorials in the vernacular press. इससे सरकार को जो वर्नाकुलर लैंग्वेजेस के बारे में जो उनके संपादन संपादक के लेख होते थे उनको पूरी तरह से उनकी रिपोर्ट्स को सेंसर करने का उनको बहुत बड़ा अधिकार मिल गया। From now on the government kept regular track of the vernacular newspaper published in different provinces. जो अलग अलग अंग्रेज़ों के अधीन जो राज्य थे उनमें जो वर्नाकुलर लैंग्वेजेस वाले अखबार छपते थे उनको वो लोग रोज़ के रोज़ ट्रैक करते थे और उनको देखते थे कि यहाँ पर क्या हमारे ख़िलाफ़ अगर कुछ छपा है तो उसको वो काट देते थे। When a report was judge judged as a seditious, अगर कोई रिपोर्ट उनको लगता था कि ये हमारे ख़िलाफ़ है, the newspaper was warned, तब उन न्यूज़पेपर को पहले चेतावनी देते थे। And if the warning was ignored, और अगर उनकी वार्निंग पर ध्यान नहीं दिया जाता था, चेतावनी नहीं मानी जाती थी, the press were liable to be seized, तब उस press को बंद कर दिया जाता था। And the printing machines machinery confiscated, उसको जो उनकी मशीनरी होती थी उसको नष्ट कर दिया जाता था। Despite repressive measures, nationalist newspaper grew in number in all parts of India. तो ऐसे दबाव के माहौल में फिर भी जो राष्ट्रीयता की भावना वाले जो न्यूज़पेपर थे वो उनकी गिनती फिर भी इंडिया में बढ़ गई अलग पार्ट्स में। They reported on colonial misrule, तो उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी का जो बदहाली वाला कानूनी मतलब गलत काम करते थे जो कॉलोनी वाले, उनकी वो रिपोर्टिंग करते थे। एंड इनकरेज्ड नेशनलिस्ट एक्टिविटीज़, तो राष्ट्रीयता पर जो नेशनलिस्ट मूवमेंट थी उनके एक्टिविटी, उनके कार्यकलापों को वो बढ़ावा देते थे। Attempt to throttle nationalist criticism provoked militant protest. तो जब नेशनलिस्ट मूवमेंट के ख़िलाफ़ कुछ होता था तो लोग जो थे वो उसका हिंसात्मक रूप से उसका प्रदर्शन उसके ख़िलाफ़ करते थे। This in turn led to a renewed cycle of prosecution of protest. तब उन प्रोटेस्ट को, प्रदर्शनों के ऊपर, उनके ऊपर बहुत सख्ती से अंग्रेज़ सरकार लागू अपने नए कानून लागू करती थी। When Punjab revolutionaries were deported in 1907, जब पंजाब के जो क्रांतिकारी थे उनको 1907 में बाहर भेजा गया Bal Gangadhar Tilak wrote with great sympathy about them in the in his Kesari. तो बाल गंगाधर जी जो थे उन्होंने अपने अखबार केसरी में उनके हक में, उनके हमदर्दीपूर्ण, उनके साथ हमदर्दीपूर्ण व्यवहार के लिए उन्होंने अपने अखबार में लिखा। This led to his imprisonment in 1908। तो 1908 में उन्हें जेल भेज दिया गया। Provoking in turn widespread protest all over India. तो उसके खिलाफ भी भारत में सब तरफ से वो, अ, प्रोटेस्ट शुरू हो गए। Sometimes the government found it hard to find candidates for editorship of loyalist papers. तो अखबार के जो अखबारें सरकार के हक में छापती थी, सरकार के पक्ष में छापती थी, उन अखबारों के लिए सरकार को एडिटर्स ढूँढने मुश्किल हो जाते थे, क्योंकि यहाँ के जो लोकल लोग होते थे वो सरकार के ख़िलाफ़ ही छापते थे, उनके हक में छापने से इनकार कर देते थे, वहाँ नौकरी करने से इनकार कर देते थे। तो ऐसे लोग उनको मिलने मुश्किल हो जाते थे यहाँ, अ, के उनके अपने अखबारों, उनके जो हक में अखबार होते थे वहाँ पर सब संपादक बनने के लिए। When Saunders, editor of Statesman, when Saunders, editors, editor of Statesman that had been founded in 1877, was approached, he asked rudely how much he would be paid for suffering the loss of freedom. तो जब सैंडर्स जो एक व्यक्ति था जो कि स्टेट्समैन का एडिटर था, तो जो कि 1877 में, अ, अखबार जो थी स्टेट्समैन वाली, उसकी स्थापना की गई थी। तो उसके पास जब अंग्रेज़ गए कि आप यहाँ पर संपादक बन जाओ, तो उसने कहा कि अपनी, अ, आज़ादी खोने के लिए मुझे कितने पैसे आप दोगे। The Friend of India refused a government subsidy. तो ये जो अखबार थी फ्रेंड ऑफ इंडिया, उसने सरकार की जो उनको सब्सिडी मिलती थी उसको उसने मना कर दिया। Fearing that this would force it to be obedient to government commands. उससे अगर मैं सब्सिडी लूँगा तो मुझे सरकार के लोगों का कहना मानना पड़ेगा। The power of printed word is most often seen in the way government seek to regulate and suppress print. तो प्रिंटेड वर्ड जो थे उनके, उनकी पावर दिखती थी इसमें कि सरकार उनको दबाने की जब कोशिश करती थी, उनके खिलाफ कानून बनाती थी। The colonial government kept continuous track of all books and newspapers published in India. तो भारत में छपने वाले सभी न्यूज़पेपर, सभी किताबों के बारे में वो लोग लगातार उनकी, अ, पड़ताल करते रहते थे। And passed numerous laws to control the press. तो press को कंट्रोल करने के लिए वो लोग भिन्न भिन्न कानून बनाते रहते थे। During the First World War under the Defence of India Rules, तो ये जो उस टाइम अंडर डिफेंस का जो इंडिया में रूल था अंग्रेज़ों का, तो फर्स्ट वर्ल्ड वार के दौरान 22 newspapers had to furnish securities, तो उनको सिक्योरिटी उपलब्ध करानी पड़ी। Of these 18 shut down rather than comply with the government orders. तो अठारह अखबारें जो बाईस अखबारों में से अठारह अखबार वालों ने क्या किया, उन्होंने अखबार को बंद करने का उससे अच्छा समझा, बंद करना अच्छा समझा ताकि गवर्नमेंट के ऑर्डर्स ना मानने पड़े। The Sedition Committee report under Revolt Rowlatt in 1899 further strengthened control that led to the imposition of penalties on various newspapers. जब बहुत सारे न्यूज़पेपर्स पर पेनल्टी लगी नाइन्टी नाइन में, नाइनटीन नाइनटीन में, तो रॉलेट एक्ट के रिपोर्ट के मुताबिक जो कमेटी थी तो उन्होंने उनका जो कंट्रोल था उसको मानने से इनकार कर दिया, उनके ऊपर जुर्माना लगाया गया। At the outbreak of the Second World War, जब दूसरा विश्व युद्ध शुरू हुआ, Defence of India Act was passed, तभी इंडिया के डिफेंस वाला कानून बनाया गया। Allowing censoring of reports of war related topics, तो जब अखबारों में जो युद्ध वाली खबरें जो छपनी होंगी तो उसको वो सेंसर करेंगे। All reports about Quit India Movement came under this purview, तो भारत छोड़ो आंदोलन की जो खबरें होती थी उनको भी काटा गया, तो वो भी सेंसर की गई। In August 1942 about 19 newspaper were suppressed, तो उन्नीस सौ बतालीस में तकरीबन नब्बे न्यूज़पेपर जो थे उनको दबाया गया। तो गांधी जी ने 1922 में क्या कहा, लिबर्टी ऑफ स्पीच, बोलने का अधिकार है, लिबर्टी ऑफ press और समाचार पत्रों को पूरा अधिकार है, वो क्या लिखेंगे। फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, आपस में एसोसिएशन बनाने का भी हमें अधिकार है। The Government of India is now seeking to crush the three powerful vehicles of expressing and cultivating public opinion. तो ये जो सरकार है, ये वाले जो स्पीच का अधिकार है, press का अधिकार है, एसोसिएशन बनाने का अधिकार है, इन तीन बड़े अधिकार जो हमारे हैं, सरकार उनको रोककर हमारा जो एक्सप्रेसिंग अपनी बातों को हम शो करते हैं तो उसको वो लोग रौंद रहे हैं। The fight for Swaraj, Swaraj के लिए जो हमारा अधिकार है उसके खिलाफ लड़ने के लिए, for Khilafat means a fight for this threatened freedom before all else else, इसके लिए भी सरकार हमें तंग कर रही है। तो ये बेटा आज की जो वीडियो है ये आपकी लास्ट वीडियो है इसकी रीडिंग की। तो इसके बाद ये इसके जो क्वेश्चन है मैं आपको भेजूँगा। ये लास्ट लेसन है तुम्हारा इस।